झारखंड अपनी परंपरा और प्राकृतिक विरासत के कारण पूरे देश में अलग पहचान रखता है। यहाँ पहाड़, जंगल और खूबसूरत जलप्रपातों के साथ साथ खान पान और त्योहार भी अपना मनमोहक रूप दिखाते हैं। यूँ तो इस राज्य की कई खासियतें हैं, पर यहाँ के पारंपरिक भोजन और त्योहार हमेशा लोगों को अपनी ओर आकर्षित करते रहे हैं। यहाँ के लोग खाने और खिलाने के बहुत ही शौकीन होते हैं, इसलिए यहाँ त्योहारों को बहुत ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है, जिसमें झारखंडी परंपरागत स्वादिष्ट व्यंजन चार चाँद लगा देते हैं।
नमस्कार। झारखंड में चावल की पैदावार बहुत अच्छी होती है, इसलिए यहाँ के मूल निवासी ज़्यादातर चावल और उससे बने व्यंजन खाना बेहद पसंद करते हैं। इसके अलावा यहाँ कई तरह के साग भी बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, साथ ही सेहत के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। तो आइए आज के इस Ek Bharat Shreshtha भारत के एपिसोड में हम आपको लिए चलते हैं झारखंड और वहाँ के परंपरागत व्यंजन और मुख्य त्योहारों से आपको रूबरू कराते हैं।
झारखंड में हमेशा से आदिम जाति और जनजाति का बसेरा रहा है, इसलिए यहाँ का खान पान देश के बाकी राज्य से काफी अलग है। यहाँ के अधिकांश लोगों का जंगल और पर्यावरण से जुड़ाव होने के कारण यहाँ के खाने पीने में भी आदि संस्कृति की छाप साफ झलकती है। झारखंड के लगभग सभी इलाकों में चावल की पैदावार होती है और यही कारण है कि यहाँ चावल से बने विभिन्न व्यंजन को अलग-अलग रूपों में पेश किया जाता है, जो बहुत ही स्वादिष्ट और पोषण से भरे होते हैं।
चावल की पैदावार अधिक होने के कारण झारखंड में चावल से कई प्रकार के व्यंजन बनाए और खाए जाते हैं, जो स्वादिष्ट तो होते ही हैं, साथ ही सेहत के अनुरूप भी होते हैं। झारखंड में चावल से विभिन्न प्रकार के व्यंजन बनाए जाते हैं, जिसमें सबसे प्रसिद्ध है धुस्का, जो झारखंड के रग रग में बसा हुआ है।
धुस्का छोटा नागपुर का एक प्रसिद्ध मसालेदार और पारंपरिक व्यंजन है। यहाँ के लोग रोजमर्रा की जिंदगी में इसे नाश्ते के तौर पर खाते हैं धुस्का झारखंड के हर चौक चौराहों पर आसानी से मिल जाता है। इसे बनाने के लिए पहले चावल और दाल को पीसकर घोल तैयार किया जाता है। फिर उस घोल को तेल में पकाया जाता है। धुस्का का नमकीनपन और कुरकुरा स्वाद लोगों को बहुत पसंद आता है। ज़्यादातर लोग नाश्ते में इसे चटनी या फिर चने और आलू की सब्ज़ी के साथ खाते हैं। चावल के आटे और दाल से बने इस व्यंजन में एक निश्चित मात्रा में मसाले की उपस्थिति के कारण ये एक विशेष स्वाद देता है। इसे पकाने के लिए आमतौर पर सरसों का तेल इस्तेमाल किया जाता है।
धुस्का झारखंड का मेन डिश आप बोल सकते हैं, है ना? कि झारखंड में जो भी खान पान जो है मेनली बनता है चावल से। तो धुस्का में क्या होता है, चावल है और उड़द है। वन इस टू टेन के रेशियो में हम डालते हैं उसको। अरवा चावल और उड़द दाल, उसको पानी में भिगा कर रखते हैं, ठीक है, रात को। देन मॉर्निंग में हम उसको पीस लेते हैं। पीसने के बाद उसको देखते हैं कि अधिक गीला भी नहीं हो और उसको तेल में हम लोग फ्राई करते हैं। तो उसको आप आप चटनी, सॉस या कुछ भी धनिया का चटनी के साथ भी खा सकते हैं। तो इस ये है। और ये धुस्का हम लोग का झारखंड में है, इवन बिहार के कुछ राज्य में है, छत्तीसगढ़ में खाते हैं, उड़ीसा में भी खाते हैं और चावल से बनता है। इसमें आप अपने अनुसार इसमें आप कुछ चेंज भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको लगता है कि थोड़ा लहसुन अदरक डालना है पेस्ट, तो बहुत लोग इस, इसके अंदर अदरक लहसुन पेस्ट भी मिक्स करते हैं। चावल जब पीसते हैं लोग मिक्सी में करते हैं, नमक तो रहेगा ही इसमें हल्का, एंड साथ में लोग गोटा जीरा वही मिक्स करते हैं। तो अलग अलग एरिया में आप देखेंगे अलग अलग थोड़ा सा बेस सेम है, चावल दाल का ही मिश्रण है उसमें, लेकिन कहीं क्षेत्र में आप देखेंगे कि लहसुन डाल दिया थोड़ा सा, अदरक भी मिक्स कर दिया पिसा हुआ, है ना, धनिया भी डाल देते हैं, पुदीना पत्ता भी डालते हैं इसमें, और जीरा रहता है गोटा जीरा। तो इस तरह से आप देखेंगे कि इसमें अलग अलग आप थोड़ा बहुत अपने अनुसार चेंज कर सकते हैं। और इसमें देखिए दाल है तो आपको प्रोटीन मिल गया, चावल है तो कार्बोहाइड्रेट्स है। बेसिकली ये आप एक as a main main snacks है। लोग तो झारखंड में इसको नाश्ता में भी सुबह सुबह धुस्का और आलू चना की सब्जी के साथ लोग इस्तेमाल करते हैं, इसको पसंद करते हैं।
धुस्का के तरह ही झारखंड में चावल से बनने वाला एक और प्रसिद्ध व्यंजन है, जो छिलका रोटी के नाम से जाना जाता है। चावल और बेसन से तैयार होने वाला छिलका रोटी लहसुन और चटनी के साथ गजब का स्वाद देता है। ये व्यंजन बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और इसका स्वाद भी बेहद लाजवाब होता है। चावल और चना जैसे पौष्टिक तत्वों से तैयार होने वाला छिलका रोटी हेल्थ के लिहाज से भी बहुत अच्छा होता है और इसमें आपको भरपूर मात्रा में कार्ब्स और प्रोटीन मिलते हैं।
चिल्का रोटी झारखंड का एक प्रसिद्ध व्यंजन है, जो चावल और चना दाल का उपयोग करके बनाया जाता है। इसे बनाने में काफ़ी न्यूनतम तैयारी की आवश्यकता होती है। सबसे पहले कच्चा चावल, चना दाल और उड़द दाल को चार से पाँच घंटों तक भीगने के लिए छोड़ दिया जाता है। फिर भीगे हुए चावल और दाल को पीसकर इसमें पानी मिलाकर घोल तैयार कर लिया जाता है।
उसके बाद घोल को गर्म तवे पर पकाया जाता है। छिलका पकने के बाद बहुत हद तक दक्षिण भारत की डोसे की तरह लगता है, परंतु धनिया अथवा टमाटर की चटनी के साथ इसका स्वाद डोसे से बिल्कुल भिन्न होता है और तेल रहित होने के कारण ये सेहत के लिए काफ़ी अच्छा भी होता है।
झारखंड का एक और जो मेन डिश है, वह है छिलका रोटी। जिस तरह आप देखे होंगे साउथ में लोग डोसा खाते हैं, हमारे यहाँ भी छिलका के अनेक प्रकार है। एक छिलका रोटी जो बनता है, उसमें हम इस्तेमाल करते हैं अरवा चावल का आटा, वो ड्राई होता है, उसमें हम लोग पानी घोल के स्लरी जैसा बनता है देन हम लोग गर्म तवा में डालते हैं तेल डाल के। तो वो एक तरीका हुआ छिलका रोटी का। एक और तरीका है जिसमें हम चावल और उड़द दाल अगेन वन इस टू का रेशियो में, एक किलो चावल है तो 200 ग्राम उसमें रहेगा उड़द दाल, वो भिगा भिगाते हैं। फिर उस रात को ऑलमोस्ट चार पाँच घंटा भिगाने के बाद उसको पीसना है। पीसने के बाद जिस तरह हमने कहा कि ढुसका बनता उसी तरह इसको करना है कि तावा में इसको तो पैन आपको बनाना है छिलका रोटी को, ठीक है। छिलका रोटी जिस तरह आपने मैंने कहा कि झारखंड में मेनली हमारा चावल से बनता है, तो छिलका रोटी के फ़ायदे आपको देखेंगे तो ये एक तरह से इसमें तेल कम लगता है, हेल्दी है बिकॉज़ दाल है तो आपका प्रोटीन मिल गया, एंड चावल है इसमें कार्बोहाइड्रेट हो गया। इसमें और भी आप रेसिपी चेंज कर सकते हैं, जब आप मिक्स, मिक्स इसको मिक्स कर रहे हैं तो उसमें हल्का आप लहसुन अदरक है ना वो भी डाल सकते हैं।
धुस्का और छिलका रोटी के अलावा झारखंड में चावल से पिट्ठा, अरसा रोटी, दुधौरी आदि जैसे स्वादिष्ट व्यंजन भी बनते हैं, जिसे यहाँ के लोग बड़े ही चाव से खाते हैं। लेकिन झारखंड में चावल से एक मादक पदार्थ भी बनता है, जिसे त्योहारों या फिर शादी वगैरह में आदिवासियों के द्वारा पिया जाता है। इसे झारखंड में हड़िया या फिर राइस बियर के नाम से भी जाना जाता है।
हड़िया एक प्रकार का मादक पदार्थ है जो चावल से बनता है। ये झारखंड और छत्तीसगढ़ में बहुत ही प्रसिद्ध है। इसे झारखंड के मूल आदिवासियों ने बहुत सोच समझकर इजाद किया है। हड़िया एक मादक पेय होते हुए भी आदिवासियों की परंपरा और सांस्कृतिक विरासत का एक हिस्सा है। हड़िया चावल और रानू नाम की जंगली जड़ी से बनता है, जिसमें मादकता तो होता है, परंतु अल्कोहल बिल्कुल भी नहीं होता। हड़िया तैयार करने के लिए जंगली बूटी, चहली, कंदा की जड़ में पाए जाने वाले खास जड़ी को अरवा चावल के आटे में कूटकर मिलाया जाता है और फिर उसकी गोलियाँ तैयार की जाती हैं। इसके बाद चावल को पकाया जाता है, जिसे आदिवासी सिझाने की विधि कहते हैं।
सिझाने के बाद चावल को ठंडा किया जाता है, जिसे भात जुड़ाना कहा जाता है। जब ये प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो एक बड़े बर्तन या डलिया में भात को उडेल दिया जाता है, जिसे भात पसारना कहा जाता है। फिर इसमें जड़ी से बनी गोली रानू को पाउडर बनाकर मिलाया जाता है। उसके बाद उस भात को बर्तन से ढककर फर्मेंटेशन के लिए रख दिया जाता है। फिर दो से चार दिन के बाद चावल को घोटकर उसमें पानी मिलाया जाता है और तैयार हो जाता है। झारखंड की पारंपरिक मादक पदार्थ हड़िया। आदिवासियों ने हड़िया के निर्माण में मूल रूप में पोषण का बहुत ही अच्छे ढंग से ध्यान रखा है। इसमें इस्तेमाल होने वाला रानू हाई कैलोरी और प्रोटीन का अच्छा सोर्स होता है। वहीं चावल और गेहूँ के कारण इसमें फाइबर और कार्बोहाइड्रेट भी भरपूर मात्रा में मिलते हैं।
इसमें जो मेन इसका जो फर्मेंटेशन जो इंग्रेडिएंट है वो है रानू। रानू भी एक जड़ी बूटी होती है, जड़ी बूटी और चावल का आटा उसको मिक्स करके वाइट वाइट बॉल्स बनते हैं, है ना, तो उसे कहते हैं रानू। तो आप इस प्री प्रोसेस में देखेंगे कि चावल को बनाया गया, चावल में रानू मिक्स किया गया, मिक्स करने के बाद उसको एक मट्टी का हांडी में छोड़ दिया गया, जो कि तीन चार दिन फर्मेंट होने के बाद उससे जो पदार्थ निकलता है, लिक्विड जो है वो हड़िया होता है, जो छान के लोग पीते हैं। और इस तो आप पूरे देखेंगे प्रोसेस में कहीं भी केमिकल इसमें ऐड नहीं हो रहा है, तो आप ये बोल सकते हैं कि ये पूरा प्योरली ऑर्गेनिक ड्रिंक है, है ना। उसी तरह हम बात करेंगे उष्णा चावल के हड़िया का, तो वही उष्णा चावल का बनाया, उस पर रानू मिक्स किए, है ना। एक किलो चावल में पाँच छः रानू एज पर साइज हम लोग मिक्स करते हैं। मिक्स करने के बाद उसको फिर मट्टी का हांडी में for three four days ferment होने के लिए छोड़ देते हैं। तो, तो उस तरह से बन गया उष्णा का। इवन गोड़ा चावल का भी हड़िया बनता है, सेम प्रोसेस, चावल बनाया, रानू मिक्स किया उसमें और तीन चार दिन हम छोड़ देते हैं मट्टी के हांडी में फर्मेंट होने के लिए, ठीक है। हर एक चीज़ का अलग अलग इसमें आप गुण देखिएगा कि हड़िया जो है आपके जॉन्डिस में भी इस्तेमाल होता है, है ना। अब आप देखेंगे हेल्थ बेनिफिट्स तो, और इसमें क्या है, ये सिंस ये बनता है चावल से, तो ये कार्बोहाइड्रेट्स भी है। तो लोग जब थक हार के आते हैं हमारे ग्रामीण क्षेत्र में काम करने के बाद, तो एक दो हड़िया काफ़ी होता है उनको, आ, उनको कहता नहीं है कि इनफ एनर्जी देने के लिए, ताकि वो अपना काम सस्टेन कर पाए। तो एक साथ देखिए कि हड़िया आपका ऑस्पिशियस ड्रिंक भी हो गया, होता नहीं है, इसको पी के हल्का नशा तो होता ही है, जिससे कि लोग फिर पीने के बाद आ, अपने नाच गान में इस्तेमाल करते हैं, इवन पूजा में इसका इस्तेमाल होता है। हमेशा आदिवासी समाज में जब भी कुछ पूजा होता है, है ना, तो उसमें चावल, अरवा चावल, आ, फिर आपका हड़िया का तो इस्तेमाल होता ही है।
चावल के अलावा झारखंड में कई तरह के साग और जायकेदार रुगड़ा भी बहुत चाव से खाए जाते हैं। चना, खेसारी, मेथी, बथुआ साग और रुगड़ा एक खास मौसम में ही मिलते हैं।
रोगड़ा बरसात के मौसम में मिलते हैं। रोगड़ा झारखंड का पारंपरिक खाद्य पदार्थ है।
ये मशरूम प्रजाति का होता है, जो मूल रूप से झारखंड में ही उगता है। इसे पुटू के नाम से भी जाना जाता है। बारिश के मौसम में बिजली गिरने की वजह से जंगलों में दरार पड़ जाती है। इन्हीं ज़मीन के दरारों में रुगड़ा पनपता है। इसे ग्रामीण इकट्ठा कर लेते हैं और धोकर इसे मीट की तरह पकाते हैं। रुगड़ा को भी यहाँ के लोग ज़्यादातर चावल के साथ बहुत ही मज़े से खाते हैं। इसके खाने के शौकीन इसे वेज मीट भी कहते हैं। इसमें कई स्वास्थ्य संबंधी गुण भी होते हैं। रुगड़ा ब्लड प्रेशर, अनीमिया और दिल के मरीजों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है।
झारखंड आदिवासियों के अगर खान पान के बारे में बात किया जाए तो हम यहाँ की जो साग सब्जी जो है आप देखेंगे वो कहीं और नहीं मिलता। अगर हम साग की ही बात करें, हमारे पास चिमटी साग है, हमारे पास लेठो साग है, है ना, मुचरी है, गंधारी है, बेंग साग है, रुगड़ा है, खुखड़ी है। तो आप देखेंगे कि इतने अनेक तरह के चीज़ें हैं अब और सब में हेल्थ बेनिफिट्स है। अब मैं बात करता हूँ रुगड़ा की, तो रुगड़ा बारिश के समय होता है, ये सीजनल सब्जी है, वो हर समय नहीं मिलता, साल भर नहीं मिलेगा। जैसे बारिश होती है और बिजली जो होता है कड़कता है तो उसके बाद जंगल से निकलता है। मीन्स इसको हम लोग फार्मिंग नहीं कर सकते, ये नेचुरल प्रोडक्ट है, है ना। और उसी तरह बात किया जाए खुखड़ी का, तो खुखड़ी भी जंगल से जो नेचुरल जो खुखड़ी होता है उसको यहाँ पर लोग इस्तेमाल करते हैं ग्रामीण क्षेत्र में हम लोग। अब मैं आपको बताऊंगा हम झारखंड का एक और डिश है डुम्बू और पीठा। कई लोग उसको पीठा बोलते हैं, हम लोग ट्राइबल लोग उरांव में डुम्बू बोलते हैं उसके, ठीक है। डुम्बू जो बनाने की विधि है वो भी चावल का आटे से ही बनता है। चावल का आटा को हम लोग गर्म पानी में मिक्स करते हैं, है ना, उसको फिर लोइया बना के उसको उसके अंदर फिलिंग डालते हैं, गुड़ और एज पर टेस्ट गुड़, बादाम, गुड़, नारियल, वो फिलिंग दे के फिर इसको हम स्टीम करते हैं। उसी तरह पीठा है, पीठा भी चावल का आटा से बनता है। चावल का आटा को हम लोग गर्म पानी में मिक्स करके उसको लोइया बना के उसके अंदर में फिलिंग डाल सकते हैं। दाल का फिलिंग है, सब्जी का फिलिंग है, इवन कई जगह चिकन का भी फिलिंग डालते हैं, मुर्गी का फिलिंग, मुर्गी का पका के फिलिंग करते हैं और उसको स्टीम करते हैं। आप गौर कीजिएगा, ये सब जितने भी खाना हम बता रहे हैं, छिलका रोटी हो गया, ढुसका हो गया, डुम्बू पीठा है, ये सब क्या है ना आपका, जिसमें तेल कम है, आप उसे हेल्दी खाना है और इसमें चावल का आटे का बना है, मीन्स कार्बोहाइड्रेट्स है, तो आपका पेट भी भर जाएगा और आपका हेल्थ भी ठीक रहेगा, बिकॉज़ इसमें ऑयल बिल्कुल नहीं। जितने भी खाना है सब स्टीम से हम बना रहे हैं यहाँ पे।
अपनी खुशी को प्रकट करने और नीरस जीवन से निकल तरोताजा होने के लिए सालों भर अलग अलग तरह के त्योहार मनाते हैं। इन त्योहारों का हमारे जीवन में बहुत ही गहरा महत्व है।
इनके बिना हमारा जीवन नीरस और ऊब से भरा हो जाता है। त्योहार से हमारे जीवन में परिवर्तन और उल्लास का संचार होता है। झारखंड राज्य के त्योहार अपने अंदर के प्रकृति बोध समेटे कुछ अलग ही छटा बिखेरते हैं। झारखंड में कुल 32 जनजातियाँ मिलकर रहती हैं। एक विशाल सांस्कृतिक प्रभाव के साथ साथ यहाँ के मनाए जाने वाले त्योहारों, प्रकृति और उसके उपासना पर भी आधारित हैं। झारखंड में देश के सभी पर्व पूरे मज़े और उल्लास के साथ मनाए जाते हैं, लेकिन मुख्य आकर्षण झारखंड के आदिवासी त्योहारों में होता है। यहाँ का सबसे प्रमुख और उल्लास के साथ मनाया जाने वाला त्योहार है सरहुल। चैत्र कृष्ण पक्ष तृतीय से प्रारंभ हो बैसाख तक चलने वाला ये एक अद्भुत धार्मिक त्योहार है। साल के वृक्ष में फूलों का आना इस त्योहार के आने का घोतक है। सरहुल के दिन यहाँ के लोग प्रकृति में उपजने वाली सभी वन संपदा को अपनी आराध्य देवी पर अर्पण करते हैं और पूजा के बाद ही स्वयं इनका प्रयोग आरंभ करते हैं। सरहुल वसंत के मौसम के दौरान मनाया जाता है। ये गाँव के देवता की पूजा है, जिन्हें इन जनजातियों का रक्षक माना जाता है। देवताओं की पूजा साल की फूलों से की जाती है। परंपरा के अनुसार त्योहार के एक दिन पहले पहन के द्वारा तीन नए मिट्टी के बर्तन लिए जाते हैं और उनमें ताज़ा पानी भरा जाता है। फिर अगली सुबह इन मिट्टी के बर्तन के अंदर पानी का स्तर देखा जाता है। अगर पानी का स्तर कम होता है तो इससे अकाल या कम बारिश होने की भविष्यवाणी की जाती है और यदि पानी का स्तर सामान्य रहता है तो इसे एक अच्छी बारिश का संकेत माना जाता है। पूजा के दौरान पाहन के द्वारा तीन अलग अलग रंग के युवा मुर्गे भी देवता को अर्पित किया जाता है, जिसमें पहला सर्वशक्तिमान ईश्वर के लिए, दूसरा गाँव के देवताओं के लिए और तीसरा गाँव के पूर्वजों के लिए होता है। पूजा के दरमियान जब पाहन देवी देवताओं के मंत्र जप रहे होते हैं, तब ढोल, नगाड़ा और तुरही जैसे पारंपरिक वाद्य यंत्र भी साथ ही साथ बजाए जाते हैं। पूजा समाप्त होने पर गाँव के लड़के पाहन को अपने कंधे पर बैठाते हैं और गाँव की लड़कियाँ रास्ते पर आगे पीछे नाचती गाती उन्हें उनके घर ले जाती हैं। सरहुल के तरह ही झारखंड में कर्मा पर्व भी लोगों के बीच बहुत ही लोकप्रिय है। कर्मा पूजा आदिवासी समाज का एक प्रचलित लोक पर्व है। कर्मा त्योहार में करम देवता के साथ बिजली, युवाओं और शबाब के देवता की भी पूजा की जाती है। ये पर्व हिंदू पंचांग के भादो मास की एकादशी को झारखंड में पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है।
इस अवसर पर श्रद्धालु उपवास के पश्चात करम वृक्ष का या उसके शाखा को घर के आँगन में रोपित करते हैं और दूसरे दिन कुल देवी एवं देवता को नवात्र देकर ही उसका उपभोग शुरू होता है। पूजा से पहले एक बर्तन में बालू भरकर उसे बहुत ही कलात्मक तरीके से सजाया जाता है और उसमें जौ डाल दिया जाता है। इसे ही जावा कहा जाता है। यही जावा आदिवासी महिलाएँ पूजा के समय अपने बालों में लगाती हैं। कर्मा पर्व भाई बहन के मधुर रिश्ते का प्रतीक है। कर्मा के दौरान आदिवासी बहनें अपने भाइयों की सलामती के लिए व्रत रखती हैं तथा उनके भाई करम वृक्ष की डाल को घर के आँगन या खेतों में गाड़ते हैं। करम डाल को ये प्रकृति के आराध्य देव मानकर पूजा करते हैं। पूजा समाप्त होने के बाद वो इस डाल को पूरे धार्मिक रीति रिवाज के साथ तालाब, पोखर अथवा नदी में विसर्जित कर दिया जाता है। इस त्योहार के दौरान नई फ़सल आने की खुशी में एक विशेष नृत्य भी किया जाता है, जिसे कर्मा नृत्य कहते हैं। झारखंड की धरती पर बलिदान को याद करते हुए भी एक पर्व मनाया जाता है, जिसे टुशु के नाम से जाना जाता है। सूर्य की धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करने और खेतों में तैयार हुई नई फ़सल के स्वागत में जब भारतवर्ष के अधिकांश लोग मकर संक्रांति का पावन त्योहार मनाते हैं, तब जंगलों और पहाड़ों के राज्य झारखंड के ग्रामीण आदिवासी अपनी बेटी टुशुमनी के बलिदान को याद कर पारंपरिक त्योहार टुशु मनाते हैं। टुशु का त्योहार मुख्यतः झारखंड की धरती पर ही मनाया जाता है। पर्व के दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में टुशुमनी की मिट्टी की मूर्ति बनाकर उसकी पूजा मकर संक्रांति के लगभग एक महीने पहले शुरू कर दी जाती है। ग्रामीण अपने घर में टुशुमनी की छोटी बड़ी मूर्ति स्थापित कर उसकी पूजा करते हैं। हालाँकि पूरे राज्य में टुशुमनी की कोई स्थायी मंदिर नहीं है। एक महीने तक पूजा अर्चना के बाद इस पर्व का समापन मकर संक्रांति के दिन बड़े भव्य तरीके से टुशुमनी की मूर्ति को स्थानीय नदी में प्रवाहित कर किया जाता है। समापन के दिन युवतियों के दल के द्वारा टुशुमनी का श्रृंगार किया जाता है। फिर एक सुंदर कार्डबोर्ड को रंगीन एवं चमकीले कागज़ से सजाकर बेहद आकर्षक पालकी नुमा मंदिर बनाया जाता है। रिवाज के अनुसार इन पालकियों को बनाने का काम सिर्फ़ कुंवारी लड़कियाँ ही कर सकती हैं। टुशुमनी को नदी ले जाने के दौरान स्थानीय लोग खूब नाचते हैं तथा पारंपरिक गीत भी गाते हैं।
पारंपरिक गीत से टुसुमनी के प्रति सम्मान एवं संवेदना को दर्शाया जाता है। नदी के तट पर देवी टुसुमनी की प्रार्थना के बाद उसकी प्रतिमा को नदी में विसर्जित कर दिया जाता है। इस अवसर पर स्थानीय लोग अपने घरों में गुड़, चावल और नारियल से बनी एक खास मिठाई पीठा बनाते हैं तथा अपने मनोरंजन के लिए स्थानीय ग्रामीण मुर्गा लड़ाई की प्रतियोगिता एवं हब्बा डब्बा का खेल भी खेलते हैं। साथ ही इस दिन पारंपरिक मदिरा हाड़िया का सेवन भी किया जाता है। आदिवासी बहुल राज्य होने के कारण राज्य के अलग अलग गाँव व कस्बों में कई दिनों के लिए टुसु मेला का आयोजन भी किया जाता है। झारखंड में एक ऐसा भी पर्व मनाया जाता है जो महिलाओं की शौर्य गाथा को बताता है। इस पर्व को जनी शिकार के नाम से जाना जाता है। ये पर्व हर 12 साल के अंतराल में एक बार आयोजित किया जाता है। इस पर्व में महिलाओं पुरुषों का परिधान पहनकर हाथों में परंपरागत हथियार जैसे गुलैल, कुल्हाड़ी, डंडे, तीर धनुष आदि लेकर घर से निकलती हैं और रास्ते में दिखाई देने वाले पालतू या जंगली जानवर अथवा पक्षियों का शिकार करती हैं। ये पर्व मुख्यतः झारखंड के उरांव आदिवासी समुदाय में मनाया जाता है। मान्यता है कि जनी शिकार पर्व को मनाने से गाँव बुरी आत्माओं के साय से दूर रहता है तथा ग्रामीण बीमारी और दुख तकलीफ से दूर रहते हैं। जानी शिकार में महिलाएँ जो दिन भर शिकार कर लाती हैं, उसे शाम को घर में पकाया जाता है और रात में इसे खाकर जश्न मनाया जाता है। जानी शिकार के मनाने के पीछे एक ऐतिहासिक कथा भी है। एक बार बख्तियार खिलजी, जो कि अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था, उसने रोहतास गढ़ पर कब्जा करने हेतु नववर्ष के दरमियान किले पर हमला कर दिया। उस वक्त गढ़ में जश्न मनाया जा रहा था और सभी पुरुष मादक वस्तुओं का सेवन कर नशे की हालत में थे। तब गढ़ की सभी कुरुक महिलाओं ने पुरुषों का भेष धारण कर बख्तियार खिलजी को गढ़ से दूर भगाया। तब से जनी शिकार बख्तियार खिलजी को भगाने की याद में मनाया जाता है। बख्तियार खिलजी ने 12 साल तक हर वर्ष सरहुक के समय गढ़ पर कब्जा करने के उद्देश्य से आक्रमण किया, परंतु हर बार वो पुरुषों के भेष धरी कुरुक महिलाओं द्वारा भगा दिए गए। इसलिए ये पर्व हमारे 12 साल के अंतराल में मनाया जाता है।